और बाजार में पिछले तीन दिनों में जारी गिरावट आज थम गई है। बाजार आज अच्छी तेजी पर बंद हुआ है और निफ्टी, सेंसेक्स और बैंक निफ्टी निचले स्तरों से लगभग एक फीसदी चढ़कर बंद हुआ है। निफ्टी आईटी भी दिन के निचले स्तर से दो परसेंट सुधरकर बंद हुआ है और अगर पूरे हफ्ते की बात करें तो निफ्टी चार दिनों में पहली बार तेजी देखने को मिली है निफ्टी में, जबकि निफ्टी बैंक तीन दिनों की तेजी पर रहा है और दिन भर के पूरे हालचाल में बाजार के हालचाल जानने के लिए चलते हैं हमारे सहयोगी हमारी सहयोगी पूजा त्रिपाठी के पास, जो बता रही हैं कि बाजार कैसा रहा आज दिन भर और इस पूरे हफ्ते में।
सबसे पहले मार्केट का एक चेक ले लेते हैं और आज हमने देखा कि लगातार तीन दिनों की गिरावट पर ब्रेक लगा। निफ्टी दिन के निचले स्तरों से करीब 200 अंक चढ़कर 17,950 के पार बंद हुआ। वहीं एफएमसीजी और फार्मा को छोड़ सभी सेक्टर्स में खरीदारी नजर आई है। ये था आज का सेशन। आ, लेकिन इस पूरे हफ्ते की अगर बात करें तो आ, काफी दायरे में आ, इस पूरे हफ्ते कारोबार होता हुआ दिखाई दिया, उतार चढ़ाव भी रहे, लेकिन हफ्ते की Closing जो हमने की वो 18,000 के पास की एक शॉर्ट कवरिंग यहाँ पर देखने को मिली है। इसमें काफ़ी सारे फैक्टर्स थे, आ, आ, मजबूत ग्लोबल संकेतों ने भी यहाँ पर कंट्रीब्यूट किया और कल एक्सपायर कल कमज़ोर एक्सपायरी के बाद हमने देखा कि आज एक अच्छी रैली देखने को मिली बाजार में। आ, निफ्टी इस पूरे हफ्ते अगर देखें तो करीब आधा परसेंट का रिटर्न दिखा। स्मॉल कैप और मिड कैप इंडेक्स सपाट रहे और बैंक निफ्टी में भी आ, सपाट ही यहाँ पर कारोबार होता हुआ दिखाई दिया इस पूरे हफ्ते। सेक्टरल गेनर को अगर देखें तो ये हफ्ता था आईटी स्टॉक्स का। एक के बाद एक दिग्गज कंपनियों के नतीजे भी आए, बिग फोर के नतीजे आए, आए हैं और इसमें इन्फोसिस, एचसीएल टेक, टीसीएस जैसे कंपनियों के नंबर्स आए और हमने देखा उसके चलते यहाँ पर एक्शन रहा और निफ्टी आईटी अगर देखेंगे तो साढ़े तीन परसेंट की मजबूती के साथ यहाँ पर Closing हुई। उसके बाद दूसरा नंबर था मेटल का। मेटल शेयरों में भी काफ़ी शानदार तेजी रही, करीब ढाई परसेंट इंडेक्स चला। उसके बाद auto, media, bank, energy, pharma, PSU लगभग सभी सेक्टरल इंडेक्स पॉजिटिव ही क्लोज हुए इस पूरे हफ्ते। एक लेकिन एफएमसीजी लगाड़ रहा, यहाँ पर दबाव था और एक परसेंट की गिरावट यहाँ पर देखने को मिली है। अब आते हैं निफ्टी स्टॉक्स पर, तो टॉप निफ्टी Gainers था ऑटो स्पेस से टाटा मोटर्स। यहाँ पर हमने देखा कि करीब साढ़े सात परसेंट से ज्यादा की मजबूती देखने को मिली इस स्टॉक में। उसके बाद मेटल शेयरों का नंबर है हिंडाल्को, जेएसडब्ल्यू स्टील, ये करीब पाँच परसेंट से ज़्यादा चले और टीसीएस और एमएनएम में भी हमने देखा कि पाँच पाँच परसेंट की मजबूती देखी दिखी इस पूरे हफ्ते। वहीं गिरने वाले शेयरों पर नजर डालें तो टाइटन था सबसे बड़ा लगाड़, यहाँ पर पाँच परसेंट की वीकनेस थी। उसके बाद भारती एयरटेल, अदानी एंटरप्राइजेस, रिलायंस, बजाज फिनसर्व जैसे स्टॉक ये कमजोर हुए। भारती एयरटेल यहाँ पर कुछ जेपी मॉर्गन की रिपोर्ट आने के बाद हमने देखा कि टेलीकॉम शेयरों में भारी दबाव था और भारती एयरटेल पर भी उसका असर दिखा। उसके बाद अदानी इंटरप्राइजेज, रिलायंस और बजाज फिनसर्व में भी कमजोरी इस पूरे हफ्ते भी जारी रही। अब आते हैं मिड कैप स्टॉक्स पर, तो ये हफ्ता था मैक्स फाइनेंशियल के नाम। मिड कैप स्पेस में साढ़े सात परसेंट की मजबूती आ, देखने को मिली है। कंपनी की तरफ से आ, अच्छे अपडेट भी आए और ब्रोकरेज हाउस की रिपोर्ट भी पॉजिटिव थी, जिसके चलते हमने मैक्स फाइनेंशियल में तेजी देखी। ऑयल इंडिया सात परसेंट ऊपर, एल एन टी फाइनेंस करीब छः परसेंट ऊपर, नवीन फ्लोराइड और हिंदुस्तान जिंक जैसे स्टॉक्स में पाँच से छः परसेंट की मजबूती देखने को मिली है। मिड कैप Loosers पर नजर डालें तो वरुण बेवरेजेस है टॉप लूजर, जिसमें कि तेरह परसेंट की गिरावट देखी इस पूरे हफ्ते। गुजरात गैस ने करीब छह परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया और उसके बाद वोडाफोन आइडिया, मदरसन सुमी और प्रेस्टीज एस्टेट्स जैसे स्टॉक्स थे जो कि करीब पाँच से छह परसेंट के नेगेटिव रिटर्न इस पूरे हफ्ते देखने को मिले। तो ये था मार्केट का एक पूरा रैप इस हफ्ते का।